नमो नमः। sanskrit nidhi channel में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम कक्षा छह के लिए निर्धारित संस्कृत पाठ्य पुस्तक संस्कृत रत्नम का षष्ठ पाठ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है पुस्तकालय। और आज के वीडियो में हम इस पाठ का हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य दोनों देखेंगे। तो पहले देखते हैं पाठ का हिंदी अनुवाद। पुस्तकालय। पुस्तकालय अर्थात लाइब्रेरी। पुस्तकानाम आलयः इति पुस्तकालयः कथ्यते। कि पुस्तकानाम अर्थात पुस्तकों का आलयः, आलय घर को बोलते हैं, तो पुस्तकों का आलय इति इस प्रकार का पुस्तकालयः कथ्यते, पुस्तकालय कहा जाता है। ये इसका सामासिक विग्रह है। पुस्तकानाम आलयः इति पुस्तकालयः। शिक्षा क्षेत्रे पुस्तकालयस्य महत्वं विशेषरूपेण वर्तते। शिक्षा के क्षेत्र में पुस्तकालय का महत्व विशेष रूप से है। विश्वविद्यालये विश्वविद्यालय में, महाविद्यालये महाविद्यालय में, विद्यालये विद्यालय में, सार्वजनिक स्थले सार्वजनिक स्थल में, च राजकीय स्थले और राजकीय स्थल स्थल में पुस्तकालयस्य योजनां कृत्वा स्थापना भवति। पुस्तकालय की योजना करके स्थापना होती है। अर्थात इन इन जगहों पर पुस्तकालय की स्थापना होती है। कहाँ कहाँ पर? विश्वविद्यालय में अर्थात यूनिवर्सिटीज, महाविद्यालय में कॉलेजेस, विद्यालय विद्यालय में स्कूल में, सार्वजनिक स्थले अनेक जो पब्लिक लाइब्रेरीज जैसे होती है तो सार्वजनिक स्थानों पर और राजकीय स्थल पर स्थान पर पुस्तकालय की योजना कृत्वा करके स्थापना भवति, स्थापना होती है। कृत्वा में क्री धातु से त्वा प्रत्यय है। ज्ञान पिपासूनां तृप्ति पुस्तकालयं विना न भवति। ज्ञान पिपासुओं की अर्थात जो ज्ञान को लेने के इच्छुक हैं तो ज्ञान पिपासुओं की तृप्ति ही संतुष्टि पुस्तकालयं विना न संभवति, पुस्तकालय के बिना संभव नहीं है। तो यहाँ पर देखिए विना के योग में पुस्तकालय में द्वितीय विभक्ति आई है। इसके अतिरिक्त विना के योग में तृतीया और पंचमी का भी प्रयोग होता है। कथितम अपि वर्तते, कहा भी गया है, न ही ज्ञान समम चक्षु, अर्थात ज्ञान के समान कोई चक्षु अर्थात नेत्र नहीं है। पुस्तकालय पुस्तकालय में विभिन्न विषयान अधिकृत्य, देखिए यहाँ पर दो पद हैं, विभिन्न विषयान न का हलंत हो जाएगा और अधिकृत्य।
तो विभिन्न विषयों को आधार बना करके पुस्तकानि भवन्ति, पुस्तकें होती हैं। कि पुस्तकालयों में विभिन्न विषयों की पुस्तकें होती हैं। विभिन्नानि मनोरंजकानि पुस्तकानि अपि भवन्ति। विभिन्न मनोरंजक पुस्तकें भी होती हैं। तत्र वहाँ विविधाः विविध मासिकी मासिकी अर्थात जो मंथली आती हैं, तो मासिकी, त्रैमासिकी जो तीन महीने में आती हैं और षाण्मासि षाण्मासिकी जो छह महीने में आती है। पत्रिका पत्रिकाएं, कौन कैसी पत्रिकाएं? मासिकी पत्रिकाएं, त्रैमासिकी जो तीन महीने में आती है वो पत्रिकाएं और षाण्मासिकी जो छह महीने में आती हैं, ये तीनों पत्रिकाएं एवं च और पत्रादिकम अपि पत्र आदि भी पाठकानां कृते स्थाप्यन्ते। पाठकानां कृते पाठकों के लिए स्थाप्यन्ते रखे जाते हैं। यहाँ पर देखिए कृते के योग में पाठकों में चतुर्थ षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया है, तो कृते के योग में हमेशा षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। फिर से देखिए इस पंक्ति को कि वहाँ विविध मासिक, त्रैमासिक, षाण्मासिक पत्रिकाएं एवं पत्र आदि भी पाठकों के लिए रखे जाते हैं। पुस्तकालये अपि सूचना क्रांतेः प्रभावः दृश्यते। पुस्तकालय में भी सूचना क्रांति का प्रभाव दिखाई देता है। बहुषु पुस्तकालयेषु अनेक पुस्तकालयों में सर्वे ग्रंथाः सभी ग्रंथ अंतर्जाले, अंतर्जाल बोलते हैं इंटरनेट को, तो कि अनेक पुस्तकालयों में सभी ग्रंथ अंतर्जाले अर्थात इंटरनेट में भवन्ति होते हैं। तो कि जो अनेक पुस्तकालय है वहां पर जो ग्रंथ होते हैं वो अंतर्जाले भवन्ति अर्थात इंटरनेट में ही होते हैं। दुर्लभ ग्रंथानाम दुर्लभ ग्रंथों की सांद्र मुद्रिकाम, सांद्र मुद्रिका कहते हैं सीडी को, सांद्र मुद्रिका मुद्रिकाम निर्माय सांद्र मुद्रिका अर्थात सीडी को बना करके तेषाम रक्षणम उनका रक्षण पुस्तकालये भवति पुस्तकालय में होता है। कि दुर्लभ ग्रंथों को सीडी जो सांद्र मुद्रिका है, सांद्र मुद्रिका को बनाकर उनका रक्षण पुस्तकालय में होता है। पुस्तकालयस्य आधुनिकं रूपम इदानीं केवलं नगरेषु दृश्यते। कि पुस्तकालय का आधुनिक रूप इदम इदानीम इस समय केवल नगरेषु दृश्यते, नगरों में देखा जाता है।
आधुनिक रूप कौन सा है? जो इंटरनेट और सीडी वाला जो है, वो आधुनिक रूप है। नूतन प्रविधि, नूतन अर्थात नई प्रविधि तकनीक, कि नई तकनीक को प्रयुज्य प्रयोग करके पुस्तकालय पुस्तकालय में अधुनातन अर्थात इस समय सूचना ज्ञानम, सूचना का ज्ञान पाठकानाम कृते पाठकों के लिए दातुम व्यवस्था दृश्यते, देने की व्यवस्था देखी जाती है। अर्थात ये जो नई जो तकनीक है उसका प्रयोग करके पुस्तकालयों में आधुनिक सूचना ज्ञान को पाठकों के लिए देने की व्यवस्था देखी जाती है। अस्माकं विद्यालये अपि एकः पुस्तकालयः अस्ति। हमारे विद्यालय में भी एक पुस्तकालय है। तस्य एकः पुस्तकालयाध्यक्षः अस्ति। उसका एक पुस्तकालयाध्यक्ष है, अर्थात जो उस पुस्तकालय की देखभाल करते हैं, किताबों और सबकी देखभाल करते हैं। सः अस्माकं कृते पठनाय पुस्तकं ददाति। वह अस्माकं कृते हमारे लिए पठनाय पढ़ने के लिए पुस्तकं ददाति पुस्तक देते हैं। छात्राः समये समये अध्ययनाय अत्र आगच्छन्ति। छात्र समय समय पर अध्ययन के लिए अत्र अर्थात यहाँ आगच्छन्ति आते हैं। पुस्तकालये पुस्तकालय में सुव्यवस्था अस्ति, अच्छी व्यवस्था अस्ति है। यथास्थानम अर्थात जहाँ स्थान है यथास्थान पुस्तकम स्थापितं भवति, पुस्तक रखी होती है कि जो पुस्तक का जो स्थान है वो वहीं रखी होती है। यथास्थान का अर्थ है कि जिसका जो स्थान है वहीं उसी स्थान पर, तो यथास्थान पुस्तक रखी होती है। पुस्तकानां महत्वं सर्वे अंगीकुर्वन्ति। पुस्तकानां पुस्तकों का महत्वं महत्व सर्वे सभी अंगीकुर्वन्ति अर्थात स्वीकार करते हैं। तो ये है इस पाठ का हिंदी अनुवाद। ये है पाठ के अंत में आए हुए कुछ शब्दार्थ। आगे है पाठ का अभ्यास कार्य। पहला प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न, पुस्तकालय से स्थापना कुत्र भवति, अर्थात पुस्तकालय की स्थापना कहाँ होती है? विश्वविद्यालय, महाविद्यालय, विद्यालय च, इनमें से आप कोई एक भी लिख सकते हैं और जो पाठ में आए हैं उन सभी को भी लिख सकते हैं। पुस्तकालये कीदृशानि पुस्तकानि भवन्ति? पुस्तकालये विभिन्नानि मनोरञ्जकानि पुस्तकानि भवन्ति। पुस्तकालयस्य व्यवस्थापकः किं कथ्यते? पुस्तकालयस्य व्यवस्थापकः पुस्तकालय पुस्तकालयाध्यक्षं कथ्यते। नगरेषु पुस्तकालयस्य किं रूपं भवति? नगरेषु पुस्तकालयस्य सान्द्ररूपम् अर्थात आधुनिकं रूपं भी आप लिख सकते हैं इसको और सांद्र मुद्रिका रूपं भी लिख सकते हैं।
एतेषां शब्दानां प्रयोगं कृत्वा वाक्यानि रचयत। तृप्तिः, भोजनेन याचक क्षुधा तृप्तिः अभवत्। चक्षुः, ज्ञान समं चक्षुः नास्ति। अगला है दुर्लभ ग्रंथ। संस्कृते अनेका दुर्लभ दुर्लभ ग्रंथाः सन्ति। अन्तर्जालम्, इदानीम् अध्ययन अध्यापन कार्यम् अन्तर्जाल माध्यमेन भवति। एतेषां शब्दानाम् एकवचनस्य रूपं लिखत। नीचे कुछ शब्द लिखे गए हैं जो कि बहुवचन के हैं, उनको एक वचन में लिखना है। पत्रिकाः पत्रिका, ग्रंथाः ग्रंथः, स्थलानि स्थलम, सूचना सूचना। तो ये देखिए जो आकारांत स्त्रीलिंग शब्द हैं उनका जो बहुवचन रूप होता है वो एक वचन के समान ही होता है, बस उसमें विसर्ग लगा होता है। तो इस बात को हमेशा ध्यान रखना है कि जो आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है उसका एक वचन का रूप बिना विसर्ग के होता है, जैसे सूचना, और जब इसका बहुवचन रूप बनेगा तो सूचना में विसर्ग लग जाएगा, जैसे लता, लते, लताः। इसी प्रकार पुस्तकानि, पुस्तकम। अगला है संस्कृत भाषया अनुवादम कुरुत। संस्कृत भाषा में अनुवाद करो। राम की माँ यहाँ रहती थी। रामस्य माता अत्र वसति स्म। वह प्रतिदिन आठ बजे सोती थी। सा प्रतिदिनम् अष्टवादनं स्वपिति स्म। उनके घर पर एक बिल्ली थी। तेषां गृहे एका मार्जारी आसीत्। एक दिन राम बीमार हो गया। एकं दिनं रामः रुग्णः संजातः। चिकित्सक ने उसे दवा दी। चिकित्सकेन तम औषधिः दत्तवान्। तो ये था पाठ छः। अगर आपको पाठ से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। जय तो संस्कृतम।